राजस्थान से पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट इन दिनों चर्चा का विषय बने हुए हैं, क्योंकि लंबे वक्त से अटकलें यही तेज हैं कि सचिन पायलट अपनी नई पार्टी का गठन करने जा रहे हैं और आज वो तारीख है जिस तारीख को लेकर लंबे वक्त से यही कहा जा रहा था कि 11 जून के दिन सचिन पायलट अपनी पार्टी का ऐलान कर देंगे। खबरों के मुताबिक ये तक कहा गया कि सचिन पायलट की पार्टी का नाम हो सकता है प्रगतिशील कांग्रेस या फिर राज जन संघर्ष पार्टी। ये दो नाम हैं जो राजस्थान में रजिस्टर्ड कराए गए हैं। हालांकि देखा जाए तो इन्हीं सब खबरों पर विराम भी लग गया, क्योंकि 11 जून का दिन सचिन पायलट के लिए इसलिए खास है क्योंकि सचिन पायलट के पिता स्वर्गीय राजेश पायलट जी की आज पुण्यतिथि है और इस पर खास कार्यक्रम आयोजित किया जाता है हर साल दौसा में। तो दौसा वह पहुंचे और अपने पिता को उन्होंने श्रद्धांजलि भी दी और सोशल मीडिया पर ट्वीट करते हुए अपने दर्द को भी उन्होंने बयां किया है। लेकिन दूसरी ही तरफ देखा जाए तो यहाँ पर सचिन पायलट क्या वाकई में नई पार्टी का गठन कर सकते हैं? अगर वह करते हैं तो क्या उनके विधायक उनके साथ जाएंगे? ये बेहद बड़ा और अहम सवाल बनता है और आज इसी मुद्दे के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS. दरअसल सचिन पायलट के पास तकरीबन 18 से 20 विधायक बताए जाते हैं। हरियाणा के मानेसर होटल जाकर बैठ गए थे सचिन पायलट 2020 में। 2018 में उनकी अगुवाई में चुनाव लड़े गए, लेकिन मुख्यमंत्री जादूगर कहे जाने वाले अशोक गहलोत को बना दिया गया। लेकिन बाजी पलटने में वक्त नहीं लगाते हैं सचिन पायलट, जिन्हें बाजीगर कहा जाता है। आपको बता दें कि 2020 में वह हरियाणा के मानेसर होटल जाकर बैठ गए, जहां पर गृह मंत्री अमित शाह की उपस्थिति भी देखने को मिली और उस वक्त संकट मोचक की भूमिका निभाई प्रियंका गांधी वाड्रा ने। गहलोत की सरकार को गिरते गिरते बचाया गया और उस वक्त उप मुख्यमंत्री पद और प्रदेश अध्यक्ष पद से पायलट को इस्तीफा देना पड़ा और तब से लेकर अब तक वह बिना किसी पद के काम कर रहे हैं। ऐसे में देखा जाए तो पायलट समर्थकों ने बार-बार अपनी बात रखी है। पायलट समर्थकों का कहना तो ये भी रहा कि जो वक्त बचा हुआ है राजस्थान के विधानसभा चुनाव होने से पहले, उस वक्त में पायलट को मुख्यमंत्री बना दिया जाए, क्योंकि तय ये हुआ था कि ढाई साल का कार्यकाल गहलोत संभालेंगे और ढाई साल का कार्यकाल पायलट संभालेंगे, लेकिन स्थिति यहाँ पर वो नजर नहीं आई। ऐसे में ये कहा जाता है कि कहीं ना कहीं पायलट के मन में वो टीस है मुख्यमंत्री ना बन पाने की और ऐसे में बार-बार वह कई राजनीतिक और सामाजिक मुद्दों को उठाते हुए अपनी नाराजगी को जाहिर कर रहे हैं। हालांकि अब ये कहा जा रहा है 29 मई के दिन जो बैठक हुई, उस बैठक के बाद राहुल गांधी जल्द से जल्द पायलट पर अहम फैसला सुना सकते हैं। उन्होंने तीन बड़ी मांगे रखी। उन तीन बड़ी मांगों से हटकर उन्होंने ये मांग भी रखी कि 2020 में जो कांग्रेस कमेटी का गठन हुआ उस पर यहाँ पर उसे लेकर जो कार्रवाई हो रही थी वो क्यों नहीं हुई। 2022 में 25 सितंबर की रात जो घटनाक्रम हुआ, अनुशासनहीनता के मामले में कार्रवाई अब तक क्यों नहीं हुई है। दूसरी ही तरफ यह कहा जा रहा है कि पार्टी हाईकमान से उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष पद मांगा है और वहीं चौथी मांग उनकी ये है कि 75 समर्थकों को वह टिकट देना चाहते हैं।
तो ऐसे में सवाल ये उठे कि नई पार्टी का गठन अगर वाकई में पायलट करते हैं तो क्या उन्हें कोई फायदा होगा? तो फिलहाल देखा जाए यहाँ पर यही बातें सामने आ रही हैं कि पायलट को शायद ही फायदा हो सकता है, नुकसान जरूर होगा यहाँ पर कांग्रेस को और भारतीय जनता पार्टी को, क्योंकि 30 से 40 सीटों पर पायलट का वर्चस्व है। तो ऐसे में देखा जाए तो विधायक जो साफ तौर पर नहीं चाहते कि अगर सचिन पायलट पार्टी बनाए तो वह उनके साथ नहीं जाना चाहेंगे, क्योंकि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी ने कुछ संकेत दे दिए हैं। प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने संकेत दिया है कि उम्र को ध्यान में रखते हुए फैसले लिए जाएंगे, लेकिन जो उम्र दराज नेता हैं वह खुद से खुद पद से मोह त्याग दे तो बहुत ही अच्छा होगा, लेकिन पार्टी उनका साथ नहीं छोड़ेगी। दूसरी ही तरफ यहां पर देखा जाए तो अशोक गहलोत के बाद नामी चेहरा जो है और लोकप्रिय चेहरा जो है वो सचिन पायलट ही है। तो ऐसे में 2028 में अगर चुनाव होते हैं तो सचिन पायलट को CM पद के लिए आगे किया जाएगा। पार्टी हाईकमान के सामने दूसरा विकल्प है ही नहीं। तो ऐसे में समर्थक यही चाहते हैं कि पायलट पार्टी ना छोड़ें। तो अब आपको बताने जा रहे हैं कि पायलट के जो समर्थक हैं आखिरकार यहां पर किस तरह से सियासत अब गरमाई जा रही है। सरकार में एक कैबिनेट मंत्री ने नाम ना छपने की शर्त पर बताया है कि पायलट कांग्रेस में जाना माना चेहरा है, वे पार्टी छोड़ने के जैसा फैसला नहीं लेना चाहेंगे। अगर ऐसा करते हैं तो 20 साल में जो समर्थक जुटाए वो छिटक जाएंगे। पायलट 27 साल की उम्र से कांग्रेस की सक्रिय राजनीति में है। अभी उनकी उम्र 47 साल है। 20 साल के राजनीतिक जीवन में केंद्रीय मंत्री से लेकर राजस्थान के अध्यक्ष और डिप्टी CM जैसे बड़े पदों पर वह रह चुके हैं। और ऐसे में सचिन पायलट ने पूर्वी राजस्थान नहीं बल्कि प्रदेश भर में अपने समर्थकों की फौज खड़ी कर रखी है। इसी वजह से 30 से 40 सीटों पर उनका वर्चस्व है। दूसरी ही तरफ political expert doctor R S Rajpurohit कहते हैं कि मीडिया में ऐसी चर्चाएं हैं कि पायलट अपने पिता राजेश पायलट की पुण्यतिथि पर नई पार्टी की घोषणा कर सकते हैं। मुझे इसकी संभावनाएं नजर नहीं आती। एक तो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, नई पार्टी बनाने जैसा उनके पास कोई कारण नजर नहीं आता। राजस्थान में तीसरी पार्टी का भविष्य नहीं है। पिछले 33 वर्षों में राजस्थान में टू पार्टी सिस्टम ही चल रहा है, तो ऐसे में यहाँ पर प्रयास असफल हो सकते हैं। लेकिन दूसरी ही तरफ देखा जाए तो पायलट के ऐसे कई समर्थक हैं जो उनके साथ जाना नहीं चाहेंगे। राजपुरोहित का कहना रहा कि पायलट के साथ जो समर्थक विधायक हैं वो वे उनके साथ इसलिए हैं कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, कांग्रेस में उनका भविष्य है, लेकिन क्या वे कांग्रेस पार्टी छोड़कर पायलट की नई पार्टी से चुनाव लड़कर विधानसभा पहुंच पाएंगे? क्या ऐसी राजनीतिक स्थितियां उनके विधानसभा क्षेत्र में है? वहीं कांग्रेस अपना कैंडिडेट खड़ा करेगी, बीजेपी अपना कैंडिडेट खड़ा करेगी, उन सीटों पर किस कम्युनिटी का कौन कैंडिडेट होगा, ये सब बातें अहम रहेंगी। तो पायलट नई पार्टी बनाकर बहुत ज्यादा परिणाम हासिल कर पाएंगे ऐसा मुश्किल लग रहा है। मानना यह है कि पायलट ऐसा कोई कदम उठाने की कोशिश आ, करेंगे। ऐसे में यहाँ पर सवाल यही होते हैं, क्या विधायक उनके साथ जाएंगे? दरअसल आपको बता दें कि कांग्रेस से जो पायलट के समर्थन में जो विधायक हैं, जो समर्थक माने जाते हैं, गजराज खटाना पायलट के कट्टर समर्थक माने जाते हैं। खटाना त्रिकोणीय मिति मुकाबले में चार हजार सात सौ चौंसठ वोटों से जीत हासिल किए और उन्होंने S C S C S T, Saini, Gurjar, ब्राह्मण और मुस्लिम मतदाता जो उनके लिए प्रभावी माने जाते हैं। पिछली बार इक्यावन हजार छह सौ उनहत्तर वोट उन्होंने हासिल किए और बीजेपी के रामकिशोर सैनी दूसरे नंबर पर रहे। वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो यहाँ पर पायलट के ऐसे कई समर्थक हैं। आपको बता दें कि अगर दीपेंद्र सिंह पायलट के साथ नई पार्टी में जाते हैं तो त्रिकोणीय संघर्ष में उनके समीकरण गड़बड़ा सकते हैं। दीपेंद्र सिंह पुराने नेता हैं और अपने क्षेत्र में प्रभाव रखते हैं। वहीं नीम का थाना में जातीय समीकरणों के हिसाब से एससी, गुर्जर, राजपूत, सैनी, जाट, मुस्लिम मतदाता माने जाते हैं और ऐसे में देखा जाए तो मतदाताओं की संख्या 10 से 8,000 भी हो सकती है। तो अब यहाँ पर पायलट के लिए ऐसे कई उनके जो समर्थक हैं वो कहीं ना कहीं उनके साथ जाना नहीं चाहेंगे। जानकारी दे दें आपको कि श्री माधोपुर में सबसे ज्यादा जाट, यादव, एससी मतदाता माने जाते हैं और इनके राजपूत, माली, ब्राह्मण, गुर्जर मतदाता बताए जाते हैं। एसटी और कुमावत समाज भी यहाँ पर असर रखता है। तो दीपेंद्र सिंह शेखावत यहाँ से 11,810 वोटों से जीत हासिल किए, जबकि दीपेंद्र सिंह को 90,941 वोट मिले थे। तो ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर पायलट के लिए कई मुसीबतें खड़ी हो सकती हैं अगर यहाँ पर विधायक वाकई में उनका साथ छोड़ते हैं। वहीं जानकारी के लिए आपको बता दें कि पायलट समर्थक राजेंद्र गुणा भी काफी ज्यादा मजबूत माने जाते हैं। अगर पायलट की नई पार्टी बनने की स्थिति में गुणा उनके साथ जाते हैं तो जातीय समीकरणों में उलटफेर हो सकता है। गुणा 2013 का चुनाव कांग्रेस से लड़कर हारे, वहीं 2008 के चुनाव में उन्होंने बसपा से ही उदय, उदयपुर वाटी से जीत हासिल की थी। दौसा विधानसभा सीट पर एससी, एसटी, ब्राह्मण, गुर्जर, माली, राजपूत मतदाताओं की संख्या अच्छी खासी मानी जाती है। तो गुर्जर और माली भी लगभग बराबर यहाँ पर माने जाते हैं। तो ऐसे में माना जाता है मुरारी लाल मीणा गुर्जर और कांग्रेस के कैडर वोट से मिलकर चुनाव जिताए हैं। भाजपा ने यहाँ से शंकर लाल शर्मा को मैदान में उतारा था और उन्होंने अड़तालीस हजार छप्पन वोट से जीत हासिल की। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर पायलट के लिए ऐसे कई उनके विधायक हैं जो कहीं ना कहीं यहाँ पर स्थिति गड़बड़ा सकती है अगर वह नई पार्टी का गठन कर सकते हैं। तो ऐसे में यहाँ पर हर कोई यही जानना चाहते हैं क्या पायलट कांग्रेस से अलग होकर राजनीतिक की नई राह चुनेंगे। फिलहाल तो देखा जाए तो यहाँ पर इन सभी खबरों पर विराम लगते हुए नजर आ रहा है। पायलट यहाँ पर पार्टी का साथ किसी भी हालत में नहीं छोड़ सकते, क्योंकि भविष्य में वो रणनीतियां नजर आ रही हैं पायलट के लिए जब उन्हें मुख्यमंत्री पद की दावेदारी के लिए आगे किया जा सकता है। क्योंकि पायलट के अलावा यहाँ पर पार्टी हाईकमान के सामने SoniaGandhi, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा और MallikarjunKhadge के सामने कोई दूसरा विकल्प नहीं है कि पायलट के अलावा वह किसी अन्य को मुख्यमंत्री पद के लिए आगे करें।
क्योंकि पायलट का वर्चस्व है 30 से 40 सीटों पर और पायलट बीजेपी को भी लगातार तमाम बड़ी चुनौतियां देते हुए नजर आते हैं और कांग्रेस पर जब जब गाज गिरी है तब तब पायलट आगे आए हैं। देखते हैं कि आखिरकार यहाँ पर पायलट के जो विधायक हैं, तकरीबन 15 से 20 जो विधायक हैं, क्या वाकई में यहाँ पर उनका साथ देंगे या फिर नहीं, जब वह नई पार्टी का गठन करेंगे। फिलहाल तो देखा जाए यहाँ पर ना के बराबर है, लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है इस पर आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।